नमस्कार दोस्तों, मैं santosh patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप computer में कुछ नया सीखना चाहते हैं, computer में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को subscribe करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम MS Word में format painter को सीखने वाले हैं। format painter MS Word का एक स्पेशल फीचर होता है, स्पेशल ऑप्शन होता है, जो आपको एक लोकेशन की फॉर्मेटिंग को कॉपी करके किसी दूसरी लोकेशन पर अप्लाई करने की सुविधा प्रदान करता है। जब आप कोई डॉक्यूमेंट तैयार करते हैं, कोई लेटर तैयार करते हैं, तो उसमें अलग-अलग टाइप की मल्टीपल फॉर्मेटिंग यूज करते हैं। आप अपने डॉक्यूमेंट को अट्रैक्टिव बनाने के लिए कई प्रकार की फॉर्मेटिंग का यूज करते हैं। तो यदि हम एक लोकेशन की सेम फॉर्मेटिंग किसी दूसरी लोकेशन पर अप्लाई करना चाहते हैं, तब हम format painter का यूज करते हैं। format painter हमें एक लोकेशन से फॉर्मेटिंग को कॉपी करने की और दूसरी लोकेशन पर फॉर्मेटिंग को पेस्ट करने की सुविधा प्रदान करता है। तो format painter को प्रैक्टिकली समझने से पहले थोड़ा सा थ्योरिकली समझ लेते हैं format painter क्या होता है, इसकी क्या-क्या शॉर्टकट की होती है। तो format painter एक फॉर्मेटिंग ऑप्शन होता है, आप इसका यूज फॉर्मेटिंग करने के लिए कर सकते हैं, जिसका उपयोग एक ऑब्जेक्ट की फॉर्मेटिंग को कॉपी करके किसी दूसरे ऑब्जेक्ट पर पेस्ट करने के लिए किया जाता है। यदि आपके डॉक्यूमेंट में कई ऑब्जेक्ट हैं, कई प्रकार के टेक्स्ट आपने लिखे हैं और एक टेक्स्ट पे जो जो आपने फॉर्मेटिंग अप्लाई की है वही सेम फॉर्मेटिंग यदि आप दूसरे टेक्स्ट पर अप्लाई करना चाहते हैं तो आप format painter का यूज कर सकते हैं। format painter को हम होम टैब से एक्सेस कर सकते हैं, साथ ही साथ इसकी शॉर्टकट की भी होती है। यदि आप format painter से फॉर्मेटिंग को कॉपी करना चाहते हैं, फॉर्मेटिंग को कॉपी करना चाहते हैं तो उसकी शॉर्टकट की होती है शिफ्ट कंट्रोल सी, और यदि आप फॉर्मेटिंग को पेस्ट करना चाहते हैं तो उसकी शॉर्टकट की होती है शिफ्ट कंट्रोल वी। आप format painter को MS Word में होम टैब से प्राप्त कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, साथ ही साथ इसकी शॉर्टकट की से भी इसको एक्सेस कर सकते हैं। जब आप नॉर्मल ऑब्जेक्ट को कॉपी पेस्ट करते हैं तो उसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल सी कंट्रोल वी, लेकिन यदि आप फॉर्मेटिंग को कॉपी पेस्ट करना चाहते हैं तो उसके साथ शिफ्ट का यूज किया जाता है। शिफ्ट कंट्रोल सी से आप फॉर्मेटिंग को कॉपी कर सकते हैं और शिफ्ट कंट्रोल we से आप फॉर्मेटिंग को पेस्ट कर सकते हैं। तो हमने यहां पर format painter को समझा कि format painter एक ऑब्जेक्ट की फॉर्मेटिंग को कॉपी करता है और दूसरे ऑब्जेक्ट पर अप्लाई करने की सुविधा प्रदान करता है। फॉर्मेटिंग को कॉपी करने की शॉर्टकट की होती है शिफ्ट कंट्रोल सी और पेस्ट करने की शॉर्टकट की होती है शिफ्ट कंट्रोल वी। तो अभी हमने इसको थ्योरिकली समझा। अब हम चलते हैं MS Word की स्क्रीन पर, विंडो पर, और देखते हैं format painter को प्रैक्टिकली कैसे यूज किया जाता है।
तो यहाँ पर हमने MS word में प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के लिए दो पैराग्राफ को टाइप करके रखा है। एक हमारा पैराग्राफ वन है जिसकी ये हेडिंग है, उसका ये डिस्क्रिप्शन है, डिटेल है। यह हमारा पैराग्राफ नंबर टू है और इसका यह डिस्क्रिप्शन या डिटेल है। अब हम अपने पैराग्राफ वन की जो हेडिंग है इस पर कुछ फॉर्मेटिंग अप्लाई करने वाले हैं। फॉर्मेटिंग कहाँ प्राप्त होता है हमें? होम टैब में फॉर्मेटिंग के सारे ऑप्शन प्राप्त होते हैं। मैंने यहाँ से इसका फॉन्ट चेंज कर दिया, मैंने अपने पैराग्राफ वन की जो हेडिंग है उसका फॉन्ट चेंज किया, इसकी साइज को चेंज कर दिया, इसको बोल्ड कर देते हैं, इटैलिक कर देते हैं, अंडरलाइन कर देते हैं और साथ ही साथ मैंने इसका एक टेक्स्ट कलर भी, फॉन्ट कलर भी सेट कर दिया है और हम इसको सेंटर अलाइनमेंट पर सेट कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा जो पहला पैराग्राफ है उसकी हेडिंग को हमने कई तरीके से फॉर्मेट किया है। उस पर font, font size, bold, italic, underline सभी प्रकार की फॉर्मेटिंग को अप्लाई किया है। अब यदि हम यही सेम फॉर्मेटिंग अपने सेकंड पैराग्राफ की हेडिंग पर अप्लाई करना चाहते हैं तो हम इसको सिलेक्ट करके अलग-अलग भी सारी फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उसमें हमें काफी समय लग सकता है, काफी समय हमारा बर्बाद हो सकता है। तो ऐसी कंडीशन में आप format painter का यूज कर सकते हैं। format painter एक लोकेशन से फॉर्मेटिंग को कॉपी करता है और दूसरी लोकेशन पर आपको पेस्ट करने की सुविधा प्रदान करता है। तो format painter जो होता है वह हमें होम टैब में क्लिपबोर्ड सेक्शन में प्राप्त होता है। इसको यूज कैसे करना है, सबसे पहले आप अपने फॉर्मेटेड टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे। आपको उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है जिस टेक्स्ट की आप फॉर्मेटिंग कर चुके हैं। जो टेक्स्ट आपका फॉर्मेट हो चुका है उस टेक्स्ट को आप सिलेक्ट करेंगे तो हमारी जो पैराग्राफ वन की हेडिंग है उसकी हम फॉर्मेटिंग कर चुके हैं, हमने उसको सिलेक्ट किया। होम टैब में format painter पर क्लिक करना है। format painter पर क्लिक करने के बाद यह फॉर्मेटिंग को कॉपी कर लेगा। अब आप जिस टेक्स्ट पर इस फॉर्मेटिंग को अप्लाई करना चाहते हैं, आप देख सकते हैं मेरे माउस के साथ एक ब्रश का आइकन आने लगा है। ब्रश का आइकन आने लगा है मतलब इसने टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग को कॉपी कर लिया है। अब आप जिस टेक्स्ट की भी फॉर्मेटिंग ऊपर वाले पैराग्राफ वन की हेडिंग के जैसा करना चाहते हैं उस पर जाकर आपको इस ब्रश को इस तरह से ड्रैग कर देना होता है। देख सकते हैं आप, जैसे ही मैंने पैराग्राफ टू की हेडिंग पर अपने माउस को ड्रैग किया उसकी फॉर्मेटिंग सेम वैसी ही हो गई है जैसी हमने ऊपर पैराग्राफ वन की हेडिंग को किया था। तो format painter एक लोकेशन से फॉर्मेटिंग को कॉपी करता है और दूसरी लोकेशन पर इसको पेस्ट कर देता है। अभी हमने इसको मेथड के थ्रू, प्रोसेस के थ्रू चलाकर देखा, अब हम इसको शॉर्टकट की के थ्रू भी अप्लाई करके देखने वाले हैं। तो हम अपने पहले पैराग्राफ को सिलेक्ट करते हैं। इस पैराग्राफ का यहां से हम कलर कर देते हैं ब्लू। मैंने अपने पहले पैराग्राफ का कलर कर दिया है ब्लू। यदि अब हम यही सेम फॉर्मेटिंग सेकंड पैराग्राफ पर अप्लाई करना चाहते हैं तो हम पहले पैराग्राफ को सिलेक्ट करेंगे।
कीबोर्ड से शिफ्ट कंट्रोल सी को प्रेस करेंगे। शिफ्ट कंट्रोल सी से क्या होता है, आपकी जो फॉर्मेटिंग है वह कॉपी हो जाती है और आपको जिस फॉर्मेट, जिस टेक्स्ट पर फॉर्मेटिंग को अप्लाई करना है उसको सिलेक्ट करेंगे, शिफ्ट कंट्रोल we को प्रेस करेंगे। तो आप देख सकते हैं अब हमने format painter को शॉर्टकट की से एक्सेस किया है। हमने ऊपर वाले पैराग्राफ से फॉर्मेटिंग को कॉपी किया था और नीचे वाले पैराग्राफ पर इसको पेस्ट कर दिया है। तो आप format painter को होम टैब से एक्सेस कर सकते हैं, साथ ही साथ शॉर्टकट की से भी एक्सेस कर सकते हैं। यह ऑप्शन आपको एक लोकेशन की फॉर्मेटिंग दूसरे लोकेशन पर अप्लाई करने की सुविधा प्रदान करता है। आपका यदि कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।